Hello students, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी कैसे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल हैं इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज। प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, तो भाई प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। सो, आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम करेंगे multiple choice questions. बहुत सारी चॉइस, मल्टीपल मल्टीपल चॉइस आपके पास रहने वाली है। आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है और कमेंट्स में मुझे आंसर करना है, मतलब करना ही है। इससे क्या होगा, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, रिवीजन हो जाएगा और आपका जो है नॉलेज एक्शन में अप्लाई होगा और आपको बहुत अच्छा लगेगा, आपको याद हो जाएगा। ठीक है भाई, अगर देख रहे हैं तो उसका कुछ फायदा उठाएं, सीखें और ये आपके काम ही आना है अल्टीमेटली। सो, इससे पहले आपको क्या करना है, आपको शेयर कर देना है अपने क्लासमेट्स को क्या ये लिंक, ताकि वो भी आके सेशन को ज्वाइन करें और आपको लाइक कर देना ताकि मेरा मोटिवेशन आप बना के रखें। सो स्टार्ट करें फर्स्ट क्वेश्चन के साथ, समझते हुए बहुत अच्छे से चलेंगे। आपको भी क्या करना है भाई, आपको आंसर करना है, मतलब करना ही है। <laughs> चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the earth moves around its. भाई अर्थ मूव करता है ना, जो अर्थ है, जैसे मैं अर्थ हूँ, मैं ऐसे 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 मूव कर रही हूँ अपनी प्लेस पे, ऐसे ऐसे मैं मूव कर रही हूँ। तो अर्थ किस प्लेस पे, किस, क्या बोलते हैं उसको कि अराउंड घूमता है किस पे, क्या वो अपने एक्सिस पे मूव करता है, या अर्थ पोल्स पे मूव करता है, या इक्वेटर पे मूव करता है, या मेरिडियन पे मूव करता है? फटाफट से बता दो। यू हैव फाइव सेकेंड्स। कितने सेकेंड्स हैं भाई? पांच सेकेंड है आपके पास। पांच सेकेंड में आप उत्तर दीजिए, आंसर दीजिए। चलिए फटाफट से, वन टू थ्री फोर फाइव। बता दिया? चलो जिसको आया होगा बता दिया होगा। देखिए ये हमारा अर्थ है, ये हमारा ग्लोब बना के समझते हैं। अब बोला है एक्सिस में मूव करता है, पोल्स में मूव करता है, इक्वेटर या मेरिडियन। अब बताते हैं आप खुद ही, जैसे ही मैं एक्सप्लेन करूंगी ना तो आपको आंसर आ जाएगा, क्योंकि आपको समझ में आना चाहिए। इक्वेटर क्या होता है, ये वाली जो लाइन है वो इक्वेटर है। क्या इस पे मूव करेगी अर्थ? ये तो इक्वेटर की लाइन है, ये होती है इक्वेटर की लाइन। चलिए ये हमने एलिमिनेट कर दिया। पोल्स क्या होते हैं? ये वाले एरियाज जो होते हैं, ये वाले एरियाज, इन एरियाज को क्या बोलते हैं? पोल्स बोलते हैं। एक मिनट, इसको माइंड, पोल्स बोलते हैं। ये नॉर्थ पोल हो गया, ये साउथ पोल हो गया। क्या इस पे अर्थ मूव करेगा पोल्स में? नहीं, ये भी गलत हो गया। अब देखते हैं क्या बचा। मेरिडियन क्या होते हैं? देखिए जो लॉन्गिट्यूडनल लाइन है, ये सारी लाइन जा रही है, ये लॉन्गिट्यूड की जो लाइन जा रही है, इन्हें क्या हम मेरिडियंस बोलते हैं? मेरिडियंस ऑफ लॉन्गिट्यूड, हाँ बोलते हैं। तो इसका अर्थ के मूव होने से क्या लेना देना, क्या इन सब का, इन तीनों का अर्थ के मूव होने से कोई भी रिलेशन है? नहीं है। तो अर्थ किस पे मूव करता है? अर्थ अपने एक्सिस पे मूव करता है। हमने देखा था ग्लोब में, हमने क्या देखा था, ग्लोब बनाए, चलिए ग्लोब बनाते हैं। हमने अपने ग्लोब में ऐसे देखा था कि कुछ टेढ़ा सा ऐसे बना हुआ था ग्लोब, ऐसे बना हुआ था, रुको ग्लोब बनाए, टेढ़ा सा ऐसे इक्वेटर, ऐसे टेढ़ी सी लाइन गई हुई थी, ऐसे में नहीं था, ऐसे में नहीं था, क्योंकि ये नॉर्थ पोल यहाँ आ रहा था, ये साउथ आ रहा था, और ऐसा कुछ वो था, इस टाइप का डिजाइन का ऐसे हैंड वो जैसे लगा हुआ था, है ना, इस टाइप के उसमें रखा हुआ था ग्लोब, ठीक है। और, और यहाँ पे कुछ नीडल जैसा था, इसको येलो कलर से कर लेते हैं, इस टाइप का दिख रहा था, कुछ नीडल जैसी यहाँ से गई हुई थी, फिर यहाँ से ऐसे नीडल जैसी ऐसी निकली हुई थी। तो इसी एक्सिस पे क्या करता है, ग्लोब अपना मूव करता है, अर्थ अपना मूव करता है। जैसे ग्लोब का देखा, ऐसे ही अर्थ अपने एक्सिस पे मूव करता है। तो क्या हो जाएगा आंसर? आंसर हमारा हो जाएगा एक्सिस। क्या हमारा हो जाएगा आंसर? एक्सिस। मतलब जो अर्थ है, जो अर्थ है अपनी एक्सिस पे ऐसे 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 राउंड एंड राउंड मूव करता रहता है। आया ना अच्छे से समझ में, मजा आया ना? चलो लाइक कर दो इसी बात पे, पहली क्वेश्चन है, मजा आ गया। चलो, The area between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn receive maximum heat from, कौन सा एरिया? ये वाला एरिया, अभी समझ में आएगा कौन सा एरिया बोला है हमें, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये हमारा पहले तो इक्वेटर है, ऐसे ऐसे हमने इक्वेटर बना दिए, चलिए बहुत अच्छी बात है। अब ये जो एरिया है, ये लाइन है हमारी कैंसर वाली, ये लिख देती हूँ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये समझ जाइए। और दूसरी लाइन हमारा क्या लिखा है, हमारा कैप्रिकॉन, दूसरी ये हमारी कैप्रिकॉन की है, ये हमारी कैंसर वाली लाइन है, ट्रॉपिक ऑफ, कंफ्यूज मत होना, पता चले आप बोलेंगे मैम ये कैंसर और ये क्या लिख रही है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर वाली लाइन है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन वाली लाइन है। अब इसमें, इस एरिया में हमें क्या हो रहा है, बहुत सारी हीट मिलती है। क्या मिलती है? बहुत सारी हीट मिल रही है इस एरिया में। क्यों मिल रही है, क्या रीजन है इस, इस जोन में, जो इस एरिया में, ये जो सारा एरिया है, इस एरिया में इतनी ज्यादा हीट क्यों मिल रही है? कुछ याद आया? कुछ याद आया कि कुछ ऐसी चीज होती है जो बिल्कुल ओवरहेड पे होती है, वंस इन अ मतलब ईयर, साल में एक बार ऐसी चीज होती है जो बिल्कुल ओवरहेड होती है और फिर हीट बहुत ज्यादा बढ़ाती है इस एरिया की। किससे मिलती है? अर्थ से क्या हीट मिलेगी? नहीं, अर्थ से हीट नहीं मिलती। क्या सन से हीट मिलेगी? हाँ, देख सकते हैं सन से हीट मिल सकती है, इसको राइट टिक कर लेते हैं। स्टार से हीट मिलेगी? हाँ, स्टार्स में भी अपनी हीट और लाइट होती है, और सन भी क्या है, सन भी एक स्टार है। ये हमने चैप्टर फर्स्ट में बहुत अच्छे से पढ़ा है। तो क्या लगता है, इसको हटा देती हूँ, इन दोनों में से आपका आंसर कौन सा होगा? ऑब्वियसली जो आंसर होगा आपका सन होगा, क्योंकि सन बहुत ह्यूज है और एक्सट्रीमली हॉट गैसेस से बना है। अब सन इस एरिया में क्या आ जाता है, वंस इन अ ईयर बिल्कुल यहाँ पे आ जाता है सन, ये जो दिख रहा है ना, जैसे मैं बना देती हूँ, ऐसे सन इस एरिया में आ जाता है और बहुत सारी लाइट ऐसे ऐसे यहाँ पे अपनी जो है गरम गरम हीट फेंकता है, तभी इस एरिया में बहुत ज़्यादा क्या है, बहुत ज़्यादा हीट होती है। क्या होती है इस एरिया में? बहुत ज़्यादा हीट होती है। किसके थ्रू मिलती है? सन के थ्रू हीट मिलती है। तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सन। आया समझ में? और इस एरिया को, जो बीच का एरिया है, इसको क्या बोलते हैं? कमेंट में आप मुझे बताएंगे। हमने पढ़ा था ना बहुत अच्छे से हीट जोन्स को, तो इस वाले जोन को क्या बोलते हैं आप बताइए। चलिए अब third question, which is the important reference point to locate places on the earth? अगर हमें जो है प्लेसेस क्या करना है, पता करना है अर्थ में, हमें प्लेसेस को पता करना है अर्थ में, तो बहुत अच्छा रेफरेंस पॉइंट इनमें से कौन सा है? हम देख रहे हैं यहाँ ग्लोब है, तो ग्लोब में हमें बताना है कि किन के थ्रू ये जो कंट्रीज, कॉन्टिनेंट्स, ओशंस यहाँ पे, तो किसके थ्रू हम पता कर सकते हैं? क्या हम नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के थ्रू पता कर सकते हैं? देखते हैं। क्या हम सदर्न हेमिस्फीयर के थ्रू पता कर सकते हैं? क्या हम इक्वेटर के थ्रू पता कर सकते हैं? हाँ, ये लग रहा है नन ऑफ द अबव तो नहीं है, इन तीनों में से कुछ ना कुछ है। देखिए इक्वेटर क्या है, ये है ना, बार बार इसलिए बनाती हूँ मैं, बार बार ये जो डायग्राम है वो मैं इसलिए बनाती हूँ ताकि आप लोगों को डायग्राम्स के थ्रू समझ में आएगा ना, तो जल्दी लर्न होगा। और बार बार आप ये डायग्राम्स देखेंगे तो आपको आदत हो जाएगी देखने की, तो आपको फटाफट लोकेट करने में ईजी होगा। क्योंकि जैसे मैं पढ़ती थी ना, तो मैं भी बार बार ये सब इस टाइप के जो टीचर थे कभी पढ़ाते थे, हम देखते थे, तो वो भी ऐसे ही करते थे, तो जल्दी समझ में आता था। तो मैं भी वही अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती अगर आप देख रहे हैं और भूल जाए, मैं चाहती हूँ आप हैं तो देख के जाएँ, समझ के जाएँ, ठीक है, ओके। चलिए, तो ये इक्वेटर है, ये क्या है, ये हमारा इक्वेटर है। अब इक्वेटर के थ्रू हमें क्या पता नहीं चल रहा है चीजें कि ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, ये सदर्न हेमिस्फीयर है, तो लोकेट करने में, प्लेस लोकेट करने में हमको कौन हेल्प कर रहा है, इक्वेटर कर रहा है कि नहीं कर रहा है? तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा इक्वेटर। इक्वेटर हेल्प करता है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेफरेंस पॉइंट होता है जो हमें प्लेसेस को लोकेट करने में अर्थ पर बहुत ज्यादा हेल्प करता है। आया ना मजा, आया समझ में? लाइक कर दो फटाफट से। चलिए, The temperature zone called temperate zone extends between in both the hemisphere. एक जोन होता है, कौन सा जोन होता है? Temperate zone. टेम्परेट जोन में क्या होता है, जब हीट की लाइट डिक्रीज हो जाती है। ये हमने फिर से बनाया, ये हमारा इक्वेटर है, इक्वेटर है, ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है। चलिए बढ़िया से, यहाँ पे एक और लाइन देखी थी हमने, देखी थी कि नहीं देखी थी? एक और लाइन थी। यहाँ पे हमारा नॉर्थ पोल था, यहाँ पे हमारा साउथ पोल था। अब हमसे क्या पूछा है कि जो टेम्परेट जोन है ना, उसे टेम्परेट जोन कहते हैं, ठीक है, ओके, क्योंकि वहां पे जो हीट आती है वो ऐसी आती है कि मॉडरेट हीट रहती है, ठीक है। जैसे टॉरिड जोन में जो बीच का जोन है वहां पे आती है बहुत मैक्सिमम हीट, बहुत गर्म होता है। और एक जोन होता है जहां पे बिल्कुल हीट नहीं हो पाती, तो बिल्कुल ठंडा ठंडा इलाका होता है, जैसे फ्रिजिड जोन बोलते हैं। तो ऐसे एक और जोन होता है, एक और जोन है जिसको टेम्परेट जोन बोलते हैं। तो किसके बीच में फैला हुआ है? दोनों हेमिस्फीयर के। ये दोनों हेमिस्फीयर के किस एरिया में फैला है? जीरो डिग्री से लेके 23.5 डिग्री लैटिट्यूड तक फैला है क्या? जीरो डिग्री, ये हो जाएगी जीरो डिग्री, ये जीरो डिग्री है, यहाँ भी जीरो डिग्री मिलेगी। इसको रेड ग्रीन से बना लेती हूँ, चलो ये भी जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री छोटा सा ऐसे बना लेते हैं यहाँ पे, जीरो डिग्री, ये भी जीरो डिग्री का एरिया, ठीक है, ये जीरो डिग्री है। चलिए green green, zero degrees and sixty six point five degrees latitude, क्या यहाँ पे है? मतलब हमें बताना है जो टेम्परेट जोन वाला एरिया है वो कहाँ पे स्थित है, कहाँ पे सिचुएटेड है। हमने देखा था ये एरिया क्या हो जाएगा, ये एरिया हो जाएगा, नहीं इससे बनाते हैं ब्लू से, ये एरिया हमारा फ्रिजिड जोन है, ठंडा ठंडा इलाका, यहाँ भी मिल जाएगा फ्रिजिड जोन। बीच वाला एरिया ये हमारा टॉरिड जोन है, ये हमारा टॉरिड जोन है। अब जो एरिया बचता है ये वाला, इसको ग्रीन से करते हैं, ये हमारा क्या है, ये हमारा है टेम्परेट जोन। कौन सा जोन है? टेम्परेट, जहां पे मॉडरेट टेम्परेचर रहता है। तो आप बताइए अगर यहाँ पे इक्वेटर, इक्वेटर यहाँ पे, इक्वेटर ये है और ये जीरो डिग्री पे, इक्वेटर जीरो डिग्री पे अभी पता करेंगे। अब ये क्या आ जाता है, ये यहाँ पे आ जाता है twenty three and half degree, ये twenty three and half degree है, ये भी twenty three and half degree है, इसको वन कर लो। फिर यहां पे आ जाएगा sixty six and half degree, ये भी sixty six and half degree, ठीक है, डिग्री है ये। ये नीचे का एरिया है, इक्वेटर से नीचे का एरिया है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा साउथ, इसको क्या बोलेंगे साउथ, इसमें भी साउथ लगा देंगे, ये ऊपर का है, इसको नॉर्थ, इसमें भी नॉर्थ। अब बताइए हमारा जो टेम्परेट जोन वाला एरिया है वो किसके बीच में मिल रहा है हमें, Latitudes हैं सारे, कहाँ हमने ग्रीन ग्रीन बोला ना, ये क्या है हमारा, ये है हमसे जो पूछा है हमारा टेम्परेट जोन, हमसे क्या पूछा है टेम्परेट जोन है, ये हमारा है टेम्परेट जोन। तो ये किन एरियाज के बीच में मिल रहा है ये हमें टेम्परेट जोन देखना पड़ेगा। तो हमसे क्या है ऑप्शंस देखते हैं तब समझ में आएगा। जीरो डिग्री और 23.5 डिग्री लैटिट्यूड के बीच में है क्या टेम्परेट जोन, देखते हैं, चलो देखते हैं। ये जीरो डिग्री है और 23 डिग्री Latitudes के बीच में क्या टेम्परेट जोन आ रहा है? नहीं, ये तो हमारा टॉरिड जोन आ रहा है। चलिए ये क्या हो जाएगा, ये आंसर हम क्रॉस कर देंगे, इसको अलग कलर से करेंगे, इसको रेड से करेंगे, इसको हम कट कर देंगे। नहीं, ये नहीं है। Zero degree and sixty six point five degree latitude के बीच में आ रहा है क्या, देखते हैं क्या ये जीरो डिग्री और 66.5 लैटिट्यूड, चाहे नीचे वाला हो साउथ वाला चाहे नॉर्थ वाला हो, क्या इसमें आ रहा है? नहीं, इसमें तो नहीं आ रहा है, ये फ्रिजिड जोन है, तो यानी ये आंसर भी, जो ये ऑप्शन भी गलत, इसको भी एलिमिनेट करो। अब जो, जो सी है वो देखते हैं, 23.5 degrees and 66.5 degree latitude के बीच में आ रहा है क्या, चेक करें, मतलब ये 23 और 66 के बीच में आ रहा है क्या? हाँ ये तो आ रहा है, ये तो दोनों के बीच में आ रहा है, तो ये सही लग रहा है हमें। तो देखिए आ रहा ही नहीं आ रहा है, ग्रीन ग्रीन इस एरिया के बीच में आ रहा ही नहीं आ रहा, हाँ ये सही लग रहा है। अब लास्ट वाला चेक करते हैं, 66.5 डिग्री लैटिट्यूड एंड पोल, अब 66.5 डिग्री लैटिट्यूड और पोल, पोल मतलब वही ये एरिया जिसको 0 डिग्री पे कह रहे हैं, क्या इसके बीच में आ रहा है? नहीं, तो ये आंसर भी गलत हो जाएगा। हमारा जो आंसर हो जाएगा, हमारा सी आंसर सही हो जाएगा। इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया आया समझ में, एक बार और देखते हैं क्योंकि कंफ्यूजन होने वाली चीज़ है, इसलिए मैंने डायग्राम के थ्रू समझाया। देखिए बीच में हमारा इक्वेटर है, इक्वेटर हमेशा हमेशा 0 डिग्री पे होता है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न साढ़े तेईस साढ़े तेईस मतलब twenty three and half, twenty three and half degree north और साउथ पे रहेगा। अब ये जो हमारा आर्कटिक, इसको आर्कटिक वाला एरिया बोलते हैं, इसको अंटार्कटिक वाला एरिया बोलते हैं। इस एरिया के बीच में मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और आर्कटिक, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न और अंटार्कटिक जो सर्कल के बीच में हमारा होता है टेम्परेट जोन। मतलब यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे जो धूप होती है वो मॉडरेट होती है। इस एरिया को हम क्या बोलते हैं, ये जो पढ़ रहे हैं ना हम, जो क्वेश्चन पूछा है, इस एरिया को हम टेम्परेट जोन बोलते हैं। आ गया ना समझ में? तो एक ग्रीन ग्रीन है हमारा 23 एंड हाफ और 63 एंड हाफ, 23 एंड हाफ और 63 एंड हाफ, ये साउथ का एरिया हो गया, ये नॉर्थ के एरिया के बीच में आ रहा है। ये क्या है? ये टेम्परेट जोन है। आ गया ना, हो गया ना क्लियर, मजा आया ना? तो लाइक कर दो, फटाफट से लाइक कर दो। चलो देखिए कितने अच्छे समझाया, हमारा आंसर जो है ये वाला है। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए। The heat zone with the coldest climate is called. Heat zone ऐसा जोन जिसमें कोल्डेस्ट क्लाइमेट होता है। अभी जस्ट हमने बनाया था, अभी जस्ट हमने बनाया था, ये हमने हमारा अर्थ बना, मतलब ग्लोब बना लिया, ये हमने इक्वेटर कर लिया। अब क्या बोला है, हीट जोन जहां पे कोल्डेस्ट क्लाइमेट रहता है, क्या इस जोन में रहता है कोल्डेस्ट क्लाइमेट? हमने देखा था ना, क्योंकि जो सन की रेज है, ये जो सन है, सन की रेज इस एरिया में थोड़ी थोड़ी स्लेंट हो जाती है, टेढ़ी टेढ़ी पहुंचती है, तो ढंग से पहुंच नहीं पाती। जो सन है हमारा, ये एस लिख दिया हमने, जो सन है इसकी जो रेज है बड़ी मुश्किल से इस एरिया में पहुंच पाती है ना। अब सामने तो अच्छी पहुंचती है, इस एरिया में बड़ी ही मुश्किल से सन की रेज पहुंचती है। तो ये एरिया क्या हो जाएगा, ये वाला एरिया, अब मैं इसको अगर येलो येलो कर दूं, ये एरिया हमारा हो जाएगा फ्रिजिड जोन। क्या बोलेंगे इसको? इसको हम बोलेंगे फ्रिजिड जोन। तो अब आपका आंसर आपके सामने है, जहाँ ऐसा हीट जोन जहाँ पे बहुत ही ठंडा क्लाइमेट होता है उसे क्या बोलते हैं? क्या टॉरिड जोन बोलेंगे? नहीं, टॉरिड जोन में तो बहुत वार्म होता है। फ्रिजिड जोन, हाँ, उसका जो आंसर हो जाएगा हमारा फ्रिजिड जोन हो जाएगा। आया समझ में? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, फ्रिजिड जोन। टेम्परेट जोन तो लास्ट उसमें ही पड़ा था, वो तो नहीं है, इक्वेटर तो है ही नहीं। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए। Which of the following are shown on the globe in their correct sizes? इनमें से ऐसी कौन सी चीजें हैं जो ग्लोब में बिल्कुल करेक्ट साइज में मिलती है? क्योंकि ग्लोब क्या होता है, एक क्या है मिनिएचर फॉर्म होता है हमारे अर्थ का, अर्थ की जस्ट कॉपी होता है, उसी का उसी का जस्ट ट्रू एक मॉडल जैसा होता है। तो अर्थ में जो कॉन्टिनेंट हैं, जो ओशंस हैं, जो कंट्रीज हैं, वो क्या है, सब है। तो हमारे इनमें ग्लोब में कौन सी में से कौन सी ऐसी चीजें जो करेक्ट साइज में, क्या सिर्फ कॉन्टिनेंट करेक्ट साइज में है ग्लोब में? देखते हैं। क्या सिर्फ ओशन करेंट जो है करेक्ट साइज में, जैसा हमने अर्थ में देखते हैं वैसे ही साइज में है?
या कंट्रीज एग्जैक्ट वैसे ही साइज में, या सारे ही सब एग्जैक्ट एक जैसे मतलब सही साइज में, बताइए। Which of the following are shown in globe, मतलब ग्लोब में इन तीनों में से कौन सा है जो करेक्ट साइज में दिखाया है, बताइए। आपको फाइव सेकेंड्स मिलेंगे। चलो अभी तो दो क्वेश्चंस जो मैंने खुद ही समझा दिए, मैंने आपको ऑप्शन का इंतजार नहीं कराया क्योंकि मुझे लगा मुझे अच्छे से एक्सप्लेन करना है, बट ये थोड़ा सा ईजी है उनसे, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करेंगे, ट्राई करके ही सीखेंगे, तो ट्राई करिए, कोशिश करिए। बताइए क्या है, कॉन्टिनेंट्स होगा, ओशंस होंगे, कंट्रीज होगी, क्या होगा? देखिए जो इसका आंसर होगा ना, इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दीज। ये सारे ही, ये सारे ही क्या है, बिल्कुल करेक्ट साइज में ग्लोब में बनाए गए हैं। ग्लोब में बिल्कुल करेक्ट साइज में ये हमें मिलेंगे, कॉन्टिनेंट्स, ओशंस और कंट्रीज। आया समझ में? आगे बढ़े, चलिए। What is called a needle fixed through the globe in a tilted manner? Globe में एक निडल डली हुई है, एक निडल जैसी है ग्लोब में। जैसे अगर हम ये ग्लोब बना देना तो ग्लोब में हमने देखा था ऐसे इक्वेटर था, ऐसे में कर लो थोड़ा सा, एक ऐसी निडल यहाँ से गई हुई थी, निडल को बनाएंगे हम ग्रीन कलर से, मान लीजिए ऐसी सुई जैसी ऐसी गई हुई थी, ये निडल जैसी थी, ये हमें बता रहा था नॉर्थ पोल, ये एरिया में पता चल रहा था साउथ पोल, चलिए ठीक है। और इस टाइप का कुछ बना था डिजाइन में ग्लोब में, ऐसे कुछ ऐसे वो करने का ताकि ऐसे ऐसे हम ग्लोब को ऐसे रख सके टेबल पे, इस टाइप के डिजाइन का कुछ था। तो इस निडल को, इस निडल को क्या बोलते हैं जिसने अर्थ को, मतलब जो ग्लोब को ऐसे टिल्टेड, ऐसे टेढ़े मैनर में रखा है, क्या हम इसे इक्वेटर बोलेंगे? इक्वेटर बोलेंगे हम इसे, देखते हैं। क्या हम इसे पोल्स बोलेंगे, या हम इसे एक्सिस बोलेंगे, या हम इसे लैटिट्यूड बोलेंगे, क्या बोलेंगे? देखिए इक्वेटर तो ये हो गया, तो इसका निडल से क्या लेना देना, ये निडल के पास थोड़ी जा रहा है, ये तो पोल्स तो ये हो गए, ये नॉर्थ पोल हो गया, ये हमारा साउथ पोल हो गया, इसका पोल से मतलब क्या लेना देना, कोई लग रहा है क्या? नहीं। और क्या बोला, लैटिट्यूड, लैटिट्यूड तो ये होते हैं ऐसे ऐसे जो जा रहे हैं, ये लैटिट्यूड है। इनका जो अर्थ के टेढ़े होने से क्या लेना देना, आपको लग रहा है इनका अर्थ के टेढ़े होने से कोई लेना देना है? तो कौन सा सही आंसर करेक्ट होगा अब आप मुझे बताओ। अब तो ईजी है, अब बताओ। फाइव सेकेंड्स दिए मैंने, इतना एक्सप्लेन करने के बाद समझ में आ रहा है कि जो भाई हमारा आंसर है वो हमारा एक्सिस हो जाएगा। मतलब उस निडल को जो फिक्स हो रखी ना, वो निडल सुई जिस तरीके से घुसी हुई है, तो अर्थ ऐसे टेढ़ा टेढ़ा सा ग्लोब ऐसे घुमा रहे हैं हम, घुमा सकते हैं, ऐसे मूव करता है टेढ़े में, तो वो एक्सिस होता है। क्या बोलते हैं उसको? उसको हम बोलते हैं एक्सिस। आपने सुना है ना, हमने सॉल्व भी करा था क्वेश्चन कि अर्थ अपने एक्सिस में मूव करता है, मतलब अपने एरिया में मूव करता है, बट रियल में ऐसा कोई एक्सिस, ऐसे कोई नीडल नहीं लगी हुई है, ये भी हमने पढ़ा था। यही तो मेजर डिफरेंस है ग्लोब और अर्थ के बीच में कि रियल में कोई नीडल ऐसी नहीं लगी है, अर्थ अपने आप अपने एक्सिस में मूव करता है, बट ग्लोब में हमने नीडल फिक्स की हुई है। आया ना समझ में? मजा आया ना, इजी लगाना? चलिए Eighth question, the globe and the earth are different in. Globe और अर्थ है किस चीज से डिफरेंट है? क्या ग्लोब और अर्थ में डिफरेंस है शेप का? क्या ग्लोब और अर्थ में टिल्ट का श-, जो है फर्क है, या साइज का डिफरेंस है, या नन ऑफ दीज? किसका डिफरेंस है ग्लोब और अर्थ में? हमें बताना है एक डिफरेंस, बताइए फटाफट से, फाइव सेकेंड से आपके पास। क्या शेप का डिफरेंस है, साइज का डिफरेंस है, टिल्ट का डिफरेंस है, या नन ऑफ दीज? देखिए शेप तो हम ऐसे ही बनाते हैं, बनाते कि नहीं बनाते? इवन हम जो ग्लोब को टेढ़ा भी बनाते हैं अर्थ जैसा टिल्ट, तो आंसर क्या हो जाएगा? डिफरेंस क्या है ये भी हम बनाते हैं, ऐसा भी हमें दिखता है, तो क्या हो जाएगा आंसर? आंसर क्या ये होगा? इनको तो काट दो, ये आंसर आपके एलिमिनेट कर दिए, क्योंकि शेप भी हम सही बनाते हैं, हम भी स्पेयर ऐसा शेप, फ्लैटन शेप बनाते हैं ग्लोब का और टेढ़ा भी दिखाते हैं, तो वो हम अर्थ जैसा कर रहे हैं, तो यहाँ ये सिमिलैरिटी होगी। हमें डिफरेंस बताना है, तो डिफरेंस क्या है? क्या साइज में डिफरेंस है या कोई डिफरेंस नहीं है? बताइए फटाफट से, आपका आंसर ये है या ये है, ये बताइए। आपका आंसर क्या हो जाएगा? आपका आंसर हो जाएगा साइज में डिफरेंस है, क्योंकि भाई अर्थ है, अर्थ का रियल साइज कैसा क्या है, ग्लोब का हम एग्जैक्टली नहीं बना सकते ना, क्योंकि अर्थ के अंदर तो हम रह रहे हैं, अर्थ के अंदर तो हम हैं, हमारा ग्लोब है, तो सेम साइज तो नहीं बना सकते ना। शेप हम बना सकते हैं, टिल्ट कैसा मैनर में है वो स्टाइल हम सब बना सकते हैं, बट एग्जैक्टली साइज बनाना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। क्या अर्थ के बाहर निकल के बिल्कुल बड़ा सा ग्लोब बनाए क्या, बिल्कुल अर्थ के बराबर का? नॉट पॉसिबल ना। तो ये क्या है, ये डिफरेंस है। आया समझ में? चलिए, the Tropic of Cancer is located at, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कहाँ लोकेटेड है? देखिए ये हमने क्या बनाया, ये फिर से हमने ग्लोब बनाया। ये हम इक्वेटर इसलिए बनाते हैं, जरूरी होता है, बताता है कि भाई ये जीरो डिग्री एरिया है, ये कौन सा डिग्री एरिया है, ये जीरो डिग्री एरिया है। अब अगर हमसे पूछा है, हमसे पूछा है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ है, तो हमें बनाना है कि भाई ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ है। अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जब यहाँ है और ये क्या है, ये कौन सा पोल है, ये हमारा नॉर्थ पोल है, ये आ जाएगा हमारा साउथ पोल। अब मैंने ये भी बता दिया ये जीरो डिग्री है, ये नॉर्थ है या साउथ, नॉर्थ और साउथ है, और यहाँ पे हमें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मिलता है। अब आपको आंसर करना है कि कौन सी डिग्री में हमें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मिलेगा, तो फटाफट से बता दो, क्या हमें 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ पे मिलेगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, या 24 एंड हाफ डिग्री पे, या 66 एंड हाफ डिग्री पे मिलेगा, या 23 एंड हाफ साउथ पे मिलेगा? बताओ। चलो एक मैं आपके लिए एलिमिनेट कर देती हूँ, ये तो है ही नहीं, 24 हमने देखा ही नहीं था, हमने क्या देखा था 23 एंड हाफ कुछ देखा था, हमने 66 एंड हाफ देखा था, तो जो भी आंसर आएगा इन तीनों में से आएगा। अब इतना तो अंडरस्टूड है ना हमें, क्या अंडरस्टूड है, हमें ये समझ में आ रहा है कि नॉर्थ साइड है, यानी इक्वेटर से जो ऊपर का एरिया है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, तो यानी ये एरिया नॉर्थ का हुआ। क्या ये एरिया नॉर्थ का हुआ? जी हाँ, ये एरिया बिल्कुल नॉर्थ का हुआ, और नीचे का ये पूरा एरिया साउथ का है। तो हमें क्या एलिमिनेट करना है? हमें साउथ का ऑप्शन जो है वो एलिमिनेट करना है। हमने साउथ का ऑप्शन एलिमिनेट कर दिया, तो अब हमारे पास बचा ही क्या? एक ही तो आंसर बचा, यही वाला। कितना इजी है, इससे भी हम समझ सकते हैं ना, समझ सकते हैं कि नहीं समझ सकते। सबसे पहले हमने इक्वेटर देखा जो जीरो डिग्री पे, सबसे पहले यही देखना, अगर कंफ्यूज हो रहे हो ना तो यही ध्यान रखना कि इक्वेटर हमेशा जीरो रहता है, जीरो। अब इक्वेटर से ऊपर की लाइन नॉर्थ हो गई, ऊपर के एरिया, इक्वेटर से नीचे के साउथ। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ऊपर है, ये पता है हमें, तो कहाँ आएगा? नॉर्थ पे आएगा ना। अब इस एरिया हमको क्या बोलेंगे? जीरो से ऊपर आएगा थोड़ा सा, तो twenty three degree, twenty three and half degree north. यहाँ पे अगर होता है, यहाँ पे आर्कटिक सर्कल है, तो यहाँ पे हो जाएगा sixty three and half degree north, क्योंकि 90 के पास है और यहाँ पे हम 90 डिग्री लेके चलते हैं। ये समझना, जीरो के पास आएगा 23 डिग्री, चाहे वो नीचे हो चाहे ऊपर हो, जीरो के जस्ट पास 23 डिग्री आएगा, और 90 के जस्ट पास sixty three, sixty three and sixty six and half degree आएगा। कोई कंफ्यूजन तो नहीं आया ना समझ में? इक्वेटर के पास, इक्वेटर के जीरो डिग्री के पास वन टू थ्री करते हुए सबसे पहले twenty three and half degree तो आएगा, 66 कैसे आएगा? 66 तो 90 के पास आएगा। आ गया समझ में? आ गया समझ में कि हमारा जो आंसर है, हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हमारा twenty three and half degree north में सिचुएटेड है। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए। The time of India is ahead of prime meridian by, अब जो इंडिया है उसका टाइम हमारे प्राइम मेरिडियन से कितना कितना डिफरेंस में है? क्या फाइव आवर्स है, सिक्स आवर्स है, टू आवर्स है, या five hour three minute thirty minute है? सॉरी, बताओ फटाफट से बताओ। ये हमारा प्राइम मेरिडियन है ना, ये हमने ऐसे बांट दिया था, जीएमटी, जीएमटी प्राइम मेरिडियन जो जीरो डिग्री पे ऐसा रहता है, क्या बोलते हैं इसको? ग्रीनविच मीन टाइम। ये मेरिडियन लाइन से ग्रीनविच मीन टाइम इसको बोलते हैं। अब इंडिया हमारा इस साइड है, तो इंडिया का इस साइड है, तो इस साइड का जो भी कंट्रीज होगी उनका टाइम प्लस में जाएगा, ज्यादा ज्यादा, और इस साइड का जो होगा उनका साइड उनका साइन माइनस में जाएगा, उनका जो टाइम जाएगा वो माइनस माइनस में जाएगा। अब बताओ कि इंडिया का टाइम पूछा है ना कि अहेड क्यों है, किससे? प्राइम मेरिडियन से, और कितना अहेड है, मतलब कितना अहेड है ये हमें बताना है। बताइए, फाइव आवर्स है, सिक्स आवर्स है, टू आवर्स है, या five hours and thirty minute है? हमारा आंसर हो जाएगा five hours and thirty minute, साढ़े पांच घंटे। कितना डिफरेंस है? फाइव आवर्स थर्टी मिनट। ये जो इतना जाएगा ना इंडिया यहाँ पे, फाइव आवर्स थर्टी मिनट हमारा आंसर हो जाएगा, आंसर डी। अब इलेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं। The 82 and a half east longitude is considered as 82 and a half degree east, इसको क्या बोलते हैं? इस लॉन्गिट्यूड को कहाँ क्या बोलते हैं? ये लॉन्गिट्यूड कहाँ से जाता है? हम इंडिया का देखें, इंडिया का एरिया हमने बना दिया, ये इंडिया बना दिया, तो यहाँ से होते हुए कहीं से जाता है ना, ये तो पतंग बन गई, एक मिनट इसको ऐसे बनाते हैं, कहीं से जाता है, जैसे हमने इंडिया बना दिया, ठीक है, ये इंडिया बना दिया। यहाँ से एक होते हुए लाइन जा रही थी, इसको ग्रीन कलर से बना देते हैं। यहाँ से होते हुए एक लाइन जा रही थी। अब बताओ इसी लाइन को कहा है इन्होंने लॉन्गिट्यूड को 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट, क्योंकि ये ईस्ट साइड है, ये नॉर्थ है, ये वेस्ट है, ये साउथ है, इसलिए इस साइड को ईस्ट ले लिया। और Longitudes होते हैं ये जो लंबे लंबे ऐसे जाते हैं ना, लंबी लंबी लाइन, लॉन्गिट्यूड लाइन। तो इंडिया का ये जो जिसकी स्पेशल बात हो रही है, इसको क्या बोलेंगे? इसको क्या हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड टाइम बोलेंगे, क्या लोकल टाइम बोलेंगे, या इंटरनेशनल टाइम बोलेंगे, या इंडियन स्टैंडर्ड टाइम बोलेंगे? हमने देखा था कि जो लॉन्गिट्यूडनल लाइन बहुत ज़्यादा जाती है, बहुत ज़्यादा मतलब काफ़ी सारी रहती है, तो अलग-अलग एरिया का जो टाइम है डिफर कर जाता है, करता है कि नहीं करता है। हमने देखा था जो गुजरात का टाइम है, जो डिब्रूगढ़ आसाम के टाइम से कितना अलग है, कितना फर्क था, एक घंटे 45 मिनट्स, मतलब 1 आवर 45 मिनट्स का डिफरेंस था। तो इन सब में क्या हो रही थी, दिक्कत हो रही थी। इवन जो अगर लॉन्ग रन वाले जो लॉन्ग एरियाज ऐसे हैं जिसमें लॉन्ग लॉन्गिट्यूडनल लाइन बहुत कवर होती है, तो ट्रेन को भी चार्ट में अपना टाइम डिसाइड करने में, टाइम मेंशन करने में बड़ी दिक्कत होती है, सेट करने में। तो हमने क्या करा था, एक स्टैंडर्ड टाइम सेट कर लिया था। हमने क्या किया था भाई, एक स्टैंडर्ड ये जो है, ये जो जा रहा है, एक स्टैंडर्ड टाइम बना लेते कि भाई इसी को फॉलो करेंगे हम भारतवासी, इस टाइम को फॉलो करेंगे। तो इसको क्या बोलेंगे, इंटरनेशनल नहीं कह सकते क्योंकि ये बात आ रही है भारत की, इंडिया की, international all over the world की बात हो जाएगी। लोकल टाइम भी नहीं कह रहे, इंटरनेशनल टाइम भी नहीं है ये, ये हो जाएगा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। क्या हो जाएगा भाई, इंडिया वालों ने एक अपना स्टैंडर्ड टाइम बना लिया कि इसको लेके इसके अकॉर्डिंग हम क्या टाइम का पूरा सेटअप करेंगे। आ गया समझ में? तो इसे क्या बोलते हैं, ये 82 and half degree east, east इसलिए क्योंकि ईस्ट डायरेक्शन आ जाता है, तो क्या बोलेंगे इसे, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। आया समझ में? मजा आया ना? मजा आया ना डायग्राम्स देख के समझते हुए? तो लाइक कर दो फटाफट से। What divides the earth into two equal halves? Very easy question, इसको तो मैं ड्रॉ नहीं करूंगी, आप बताएंगे। ऐसी कौन सी लाइन है, चीज है जो अर्थ को दो इक्वल हाफ्स में, दो इक्वल बराबर के हाफ्स में डिवाइड करती है? क्या उसे हम इक्वेटर बोलते हैं, क्या हम उसे पोल बोलते हैं, प्राइम मेरिडियन बोलते हैं, या लॉन्गिट्यूड बोलते हैं? फटाफट से बता दो, वेरी इजी क्वेश्चन, 5 सेकंड्स दिए, इसका मैं कुछ डायग्राम वगैरह नहीं बनाऊंगी, चलो, क्योंकि इतने बार बनाया है और वो बार बार आया भी है, तो आपको तो अगर नहीं भी याद होगा तो अगर आप पुराने डायग्राम्स रिकॉल कर लें, जस्ट एक दो क्वेश्चन से जो हम कर रहे हैं, आपको वैसे ही याद आ गया आएगा। क्या हम उसे इक्वेटर बोलते हैं जो अर्थ को इक्वल हाफ्स में डिवाइड करता है, या हम उसे पोल बोलेंगे, प्राइम मेरिडियन बोलेंगे, या लॉन्गिट्यूड बोलेंगे? क्या बोलेंगे? हम उसे बोलेंगे, उसका आंसर हो जाएगा ए, हम उसे इक्वेटर बोलेंगे। इक्वेटर ऐसे डिवाइड करता है ना, ये ऐसे बनाया और ये फटाफट ये दो इक्वल पार्ट में कर दिया, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। अब पोल तो यहाँ है, पोल का डिवाइड करने से क्या लेना देना, कोई लेना देना ही नहीं, कोई कनेक्शन ही नहीं। आगे ना समझ में? इजी था ना, बहुत इजी था, जिसका सही आया होगा बहुत अच्छी बात है। आगे चलते हैं।
How many standard times does Russia have? हमने ये पढ़ा था कि कई बार क्या होता है ना कि कोई कंट्री का जो लॉन्गिट्यूडनल एरिया है बहुत बड़ा होता है, तो उन्हें एक से ज़्यादा स्टैंडर्ड टाइम रखने पड़ते हैं। याद है कि भूल गए? याद है ना कि एक से ज़्यादा स्टैंडर्ड टाइम रखना पड़ता है। अब रशिया का हमने देखा था कि उसका एक नहीं, दो नहीं, पांच नहीं, कितने स्टैंडर्ड टाइम थे? क्या टेन थे, ट्वेल्व थे, एट थे या इलेवन थे? अब बताओ फटाफट से, जल्दी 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 जल्दी, क्या है आंसर? हम्म, आपको दिए, चलिए सेवन सेकेंड्स दिए, क्योंकि मुझे पता है थोड़ा सा एक कंफ्यूजिंग है। हमने देखा ना लॉन्गिट्यूडनल एरिया मतलब कोई देश इतना ऐसे बड़े में फैला होगा, जैसे इंडिया तो ऐसा है, इतना है, ऐसे में इंडिया तो इंडिया इतना ज्यादा ब्रॉड नहीं है, बट ये क्या है, ये फैला हुआ है रशिया, तो इतने सारे लॉन्गिट्यूडनल लाइन जा रही है। अब इतनी सारी लाइन यानी जोन बहुत सारे कवर कर रहा है, तो इन्होंने अपने कुछ स्टैंडर्ड टाइम क्रिएट करते हैं। जैसे इंडिया का एक है तो रशिया का कितना हुआ बताओ फटाफट से। रशिया के थे, याद करो, इलेवन। इलेवन जो है स्टैंडर्ड टाइम रशिया कंट्री के हैं। कितने हैं? इलेवन जो है standard time does Russia have. ठीक है, आया समझ में? आगे बढ़े, चलिए चलिए fourteen question, what divides the earth into eastern and western part? ऐसी क्या चीज है जो अर्थ को ईस्टर्न और वेस्टर्न पार्ट में डिवाइड करती है? इसको बहुत अच्छे से समझेंगे। देखिए ये अर्थ है, अब ऐसी क्या चीज है जो अर्थ को ईस्टर्न, ये क्या है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, ठीक है, ये वेस्ट है, ये ईस्ट है। अब ईस्ट एंड वेस्टर्न पार्ट में आपको क्या लगता है क्या डिवाइड करेगा? प्राइम मेरिडियन डिवाइड करेगा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन डिवाइड करेगा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर डिवाइड करेगा या axis of the earth divide करेगा। देखिए एक्सिस तो पॉसिबल ही नहीं है। एक्सिस पॉसिबल है क्या? नहीं, एक्सिस बिल्कुल पॉसिबल नहीं। एक्सिस में तो अर्थ ऐसे ऐसे अपनी जगह पे मूव करता है, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं कि अर्थ को डिवाइड कर रहा हूँ, इसका कोई लेना देना नहीं। कैंसिल करेंगे, बिल्कुल कैंसिल करेंगे। अब हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन देखेंगे, बट ये तो Latitudes है ना, ये तो ऐसे रहते हैं, यहाँ पे रहते हैं, ये अर्थ को कहाँ डिवाइड कर रहे हैं? एक बार इक्वेटर तो हम कहें कि यहाँ बीच से ऐसे डिवाइड कर रहा है, बट इक्वेटर भी वेस्ट या ईस्ट में डिवाइड नहीं कर रहा है। तो वेस्ट और ईस्ट में क्या डिवाइड करता है? वेस्ट और ईस्ट में प्राइम मेरिडियन डिवाइड करता है। कैसे होता है देखते हैं। ये जाता है ना बीच से ऐसे, ये सारे Latitudes रहते हैं, ये ऐसे ऐसे जा रहे होते हैं। तो हमने बोला था कि भाई हमें एक बीच का ऐसे चाहिए जिससे ग्लोबली टाइम डिसाइड हो सके। तो हमने क्या बनाया था यहाँ पे, ग्रीनविच से प्राइम मेरिडियन बनाया था कि नहीं बनाया था? इस एरिया में बनाया था कि नहीं बनाया था? तो क्या डिवाइड कर रहा है, कर रहा है ना ये, ये वेस्ट को डिवाइड कर दिया, ये ईस्ट को डिवाइड कर दिया, तो ये क्या हो गया हमारा प्राइम मेरिडियन। इक्वली डिवाइड करा कि नहीं करा? तो हमारा आंसर क्या हो गया, प्राइम मेरिडियन। आया ना समझ में, मजा आया ना? चलिए The prime meridian is also known as, prime meridian को और क्या बोलते हैं? प्राइम लाइन बोलते हैं, द मेरिडियन बोलते हैं, जीरो मेरिडियन बोलते हैं या प्रायोरिटी लॉन्गिट्यूड। हाँ, प्रायोरिटी लॉन्गिट्यूड हो सकता है ना, उसको प्रायोरिटी मिली कि तुम भाई प्राइम हो, तुम्हारे पास क्या है, सुप्रीम प्राइम हो, बिल्कुल ये है, यहाँ पे है, तो यहाँ पे हम इसको बोलते हैं प्राइम मेरिडियन वाला एरिया। यहाँ पे एक डिग्री होती है, कौन सी डिग्री होती है? 90 डिग्री होती है, 180, 360 या 0 डिग्री। इस एरिया को हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे 0 डिग्री पे हो जाता है ना ये, तो क्या बोलेंगे इसका अदर नेम? अब तो इजी है, अब तो बता दो, अब तो फटाफट से बता दो। जो आंसर आएगा इसका आएगा जीरो मेरिडियन। क्या हो जाएगा? जीरो मेरिडियन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो होता है जीरो पे रहता है, मेरिडियन जीरो पे रहता है, तो इसको बोलेंगे जीरो डिग्री मेरिडियन। तो प्राइम मेरिडियन का अदर नेम क्या है, अगर कोई पूछ ले, बिल्कुल नहीं भूलना, इंपॉर्टेंट है, जीरो मेरिडियन भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए, What does the 66 and a half degrees south latitude mark? अगर हम बात करें साउथ के लैटिट्यूड की, ये देखिए साउथ, अभी इक्वेटर को कर देते हैं ऐसे, ये नॉर्थ है, ये साउथ है। हमसे पूछ लिया है कि जो भाई साउथ की डिग्री है और, और ये एरिया जो वाला पोल है ना 90 डिग्री पे रहता है। हमने ये भी देखा था जस्ट कुछ क्वेश्चन पहले, ये डिग्री है, जस्ट कुछ क्वेश्चन पहले कि ये वाला एरिया रहेगा sixty six, sixty six and a half degree south पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जीरो है और 23 यहाँ पे हो जाएगा। तो अब बताओ कि इस एरिया को क्या बोलते हैं, फटाफट से बता दो इस एरिया को क्या बोलेंगे। What does the 66 and a half degree south latitude called? ये मैंने बना दिया है, अब आप बताओ इसको क्या बोलेंगे, क्या नाम लेंगे। क्या ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है, आर्कटिक सर्कल है या अंटार्कटिक सर्कल है? देखिए कैंसर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉन नहीं हो सकता, क्योंकि ये दोनों तो 23 एंड हाफ, ये भी 23 एंड हाफ डिग्री पे आता है, तो ये दोनों नहीं हो सकते, इसको कैंसिल करो। अब क्या बच रहा है हमारे पास? अब हमारे पास बच रहा है आर्कटिक सर्कल और अंटार्कटिक सर्कल। तो क्या ये आर्कटिक सर्कल है या अंटार्कटिक सर्कल है? इजी कर दिया आपके लिए, फटाफट से बता दो। चलो कौन सा एरिया बोलेंगे इसको? इसी की बात हो रही है ना, साउथ लिखा है, जहां साउथ लिखे आप नीचे इमेजिन करिए, जहां नॉर्थ लिखे आप ऊपर समझ जाइए। तो आपका आंसर पता है क्या हो जाएगा? आपका आंसर हो जाएगा अंटार्कटिक सर्कल। नीचे का है, साउथ में है, अंटार्कटिक बोलेंगे इसे। अगर ये ऊपर होता, अगर ये जैसे यहां होता, यहाँ की 66 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ पे होता, तो इसको क्या बोलते? ये डिग्री है यहाँ पे, इसको क्या बोलते हैं हम? इसको तब हम बोलते व्हाट? इसको तब हम बोलते आर्कटिक सर्कल। हमारा जो क्वेश्चन था कि भाई 66 एंड हाफ डिग्री साउथ पे, साउथ पे कौन सा है लैटिट्यूड? तो ये है Arctic circle, Antarctic circle, sorry, क्या है ये? अंटार्कटिक सर्कल। ऊपर है आर्कटिक सर्कल। आ गया समझ में? नेम थोड़े थोड़े सेम हो जाते हैं ना तो फंबल हो जाता है। चलिए कोई बात नहीं, आंट-, आर्कटिक, अंटार्कटिक सर्कल बोलते हैं।
What are meridian of longitude? Meridian of longitude क्या होते हैं? कुछ ऐसा था ना, ये होते हैं ना लॉन्गिट्यूड, ये, ये ऐसे लंबे में, तो इन्हें क्या बोलते हैं? मेरिड, अ, मेरिडियन ऑफ लॉन्गिट्यूड क्या होते हैं देखते हैं। The lines running from north pole to the south poles, ऐसी लाइंस जो नॉर्थ पोल से, जो नॉर्थ पोल से साउथ पोल्स की तरफ रन कर रही है, उन्हें हम मेरिडियंस ऑफ लॉन्गिट्यूड बोलते हैं। हाँ, ये हमें लग रहा है, आगे के भी ऑप्शंस पढ़ना चाहिए, ऐसा नहीं कि जल्दीबाजी में जो पहला लगे सही वो कर दो, आगे के भी देखेंगे ना तो समझ में आएगा। The lines running from north pole to the east pole, ऐसी लाइन जो नॉर्थ पोल से ईस्ट पोल जा रही है, मतलब ये नॉर्थ पोल से ईस्ट पोल चली गई, ये लॉन्गिट्यूड लाइन हमने तो ऐसी नहीं पढ़ी। Then the lines running from north pole to west pole, ये इसको लॉन्गिट्यूड बोलेंगे क्या? ये तो कोई डिजाइन बना रही है पहाड़ की, नहीं, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। लास्ट चेक कर लेते हैं एक बार, देखिए अपने सहूलियत के लिए चेक कर लेना चाहिए ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे, है ना, अपना सेटिस्फेक्शन होना चाहिए कि भाई सारे ऑप्शंस चेक कर लिए। The lines running from east pole to the south pole, अब ऐसी लाइन है जो ईस्ट से साउथ पोल की तरफ जा रही है, क्या ये हमारी प्राइम जो है मेरिडियन ऑफ लॉन्गिट्यूड से? नहीं, पहला आंसर ही सही था हमारा। ऐसी लाइन, ये जो लाइन है ना नॉर्थ पोल से यहाँ से होते हुए जा रही है साउथ पोल तक, इन्हें क्या बोलते हैं? इन्हें हम बोलते हैं मेरिडियन ऑफ लॉन्गिट्यूड। क्या बोलते हैं? Meridian of longitude. आया समझ में? इजी था ना? क्या हो जाएगा आंसर? आंसर हमारा ए हो जाएगा। ठीक है, मजा आ रहा है ना? लाइक कर दो फटाफट से, जब समझ में आए मजा आए तो लाइक कर देना चाहिए। चलिए, what is a globe? Globe क्या होता है? ग्लोब क्या अर्थ होता है? ग्लोब अर्थ हो जाता है क्या? या true model of the earth, या अर्थ का एक ट्रू मॉडल होता है। चलिए ये सही लग रहा है, बोथ ए एंड बी या नन ऑफ दीज। चलिए नन ऑफ दीज तो नहीं है, बहुत ईजी है, दो तीन सेकंड देती हूँ, फटाफट से बताइए। चलिए क्या लगता है क्या होगा इसका आंसर? हम्म, देखते हैं, देखते हैं इसका आंसर क्या हो सकता है। हम्म, थोड़ा सा डाउट है, कंफ्यूजन है, चलिए कोई बात नहीं। तो व्हाट इज अ ग्लोब? क्या है ग्लोब? ग्लोब है true model of the earth. क्या है ग्लोब? ग्लोब अर्थ का एक ट्रू मॉडल है। आया ना समझ में? चलिए, डिब्रूगढ़ इज लोकेटेड इन, हमें बताना है डिब्रूगढ़ कहाँ लोकेटेड है? क्या आसाम में है, नागालैंड में है, अरुणाचल प्रदेश या मिजोरम में? हमने एग्जाम्पल देखा था ना गुजरात द्वारका से लेके कहाँ पे डिब्रूगढ़, तो डिब्रूगढ़ कहाँ था याद आ रहा है? हमने पढ़ा था डिब्रूगढ़ आसाम में है। कहाँ है? हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट आसाम। ठीक है, चलिए, this marks the location of the equator on the earth. अब हमें बताना है जो लोकेशन है अर्थ में, इक्वेटर में, अर्थ, अर्थ की मतलब अर्थ में इक्वेटर की लोकेशन हमें बतानी है कहाँ है। ये है हमारा अर्थ, मतलब हमारा जब ग्लोब बना दिया, ये वाला जो है हमारे इक्वेटर की लाइन है जो डिवाइड कर देता है नॉर्थ और साउथ में। ये 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री है। इक्वेटर की डिग्री क्या है जल्दी जल्दी से बता दो, बहुत ईजी, बहुत ईजी। क्या 20 डिग्री है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं सुना था। 90 डिग्री तो पोल्स की, ये भी नहीं होगा। 180 डिग्री नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर? हमारा आंसर सही हो जाएगा आंसर डी, 0 डिग्री। ये रहता है ना यहाँ पे 0 डिग्री पे रहता है।
ठीक है, आया समझ में? चलिए, the prime meridian passes through. Prime meridian कहाँ से पास होती है? ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो है ऐसे जा रहा है हमारा प्राइम मेरिडियन। हमने एक स्टैंडर्ड जो है टाइम ले लिया था, हमने एक स्टैंडर्ड टाइम ले लिया था पूरी मतलब कंट्री के लिए, पूरे वर्ल्ड के लिए एक स्टैंडर्ड टाइम ले लिया था, लॉन्गिट्यूड एक ऐसा ले लिया था मेरिडियन कि जिसको लेके हम काम चलाएंगे कि भाई इसी को फिक्स करते हैं। तो उस एरिया को कहाँ से गुजरता है वो? क्या वो ग्रीन वुड से गुजरता है? नहीं, ऐसा तो कुछ नाम हमने सुना नहीं था। क्या वो ग्रीन फील्ड से गुजरता है? ऐसा भी नाम हमने नहीं सुना था। ग्रीन शायर से गुजरता है, ग्रीन शायर या ग्रीन विच, हाँ नाम याद आ गया, ग्रीन विच सुनते ही याद आ गया होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, जो प्राइम मेरिडियन गुजरता है वो डी से, यानी ग्रीन विच से, डी नहीं ग्रीन विच से, तो आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। On which parallel of latitudes is Mauritius located? हमने सॉल्व करा था ना कि मॉरिशियस और एक और आइलैंड है जो एक ही उसमें लोकेटेड है, तो हमें इसका डिफरेंस पता करना है कहाँ पे लोकेटेड था, किस लैटिट्यूड में मॉरिशियस लोकेटेड है, बताइए। यहाँ पे था, यहाँ पे कुछ था, इस एरिया में था, ये हमारा साउथ का एरिया है और लैटिट्यूड इन्हीं को बोलते हैं। तो आप बताइए क्या ये टेन डिग्री नॉर्थ पे था? नहीं, हम तो साउथ बोल रहे हैं, ये भी नहीं है। अब इन दोनों में से क्या लगता है कौन सा सही है, आप बताइए कौन सा सही है? आंसर आपका हो जाएगा जो मॉरिशियस लोकेटेड है, मॉरिशियस ट्वेंटी डिग्री साउथ में लोकेटेड है, लैटिट्यूड जो है ट्वेंटी डिग्री साउथ का है। दिख गया, आ गया समझ में? बढ़े आगे चलिए। इक्वेटर इज एन, इक्वेटर क्या है? इमेजिनरी रेक्टेंगुलर लाइन है क्या? ऐसी इमेजिनरी रेक्टेंगुलर लाइन है क्या इक्वेटर? नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं है, ये नहीं लग रहा। क्या इमेजिनरी सर्कुलर लाइन है, मतलब ऐसे जा रही इस टाइप के ऐसे सर्कुलर में, ठीक है देखते हैं। क्या इमेजिनरी स्ट्रेट लाइन है, बिल्कुल ऐसे सीधे जा रही है, या इमेजिनरी ट्रायंगुलर लाइन है? इन दोनों को तो बिल्कुल ही हटा दो। अब स्ट्रेट और इमेजिनरी, मतलब स्ट्रेट और सर्कुलर में देखते हैं। देखिए क्या होता है, आप शायद सोचो, आप शायद ये बोल दो कि नहीं मैम स्ट्रेट होता है, बट आंसर क्या हो जाएगा, सर्कुलर। सर्कुलर जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कैसे देखते हैं, जो हमारा अर्थ है कैसा है भाई, ऐसा है ना, गोल है, यहाँ से भी गोल है, बीच से भी ऐसे पूरा गोल गोल। आप बॉल देखते हो ना, जो खेलने वाली फुटबॉल हो गई, बॉल हो गई, बैट बॉल वाली, आप बॉल देखते हो तो कैसी है गोल, तो जो इक्वेटर जाएगा तो वो भी तो ऐसे सर्कुलर फॉर्म में जाएगा, थोड़ा ऐसे ऐसे, बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट नहीं जाएगा। ये तो बिल्कुल ही बॉल जैसा बन गया, ऐसे जाता है ना, ऐसे में जाता है, तो ये सर्कल के अकॉर्डिंग है, सर्कल के साथ ये भी तो ऐसे ऐसे शेप लेगा, ऐसे गोल गोल, जैसे अर्थ गोल है, इक्वेटर हम ग्लोब कैसा बनाते हैं, ग्लोब देखा है गोल, तो इक्वेटर में जो इमेजिनरी लाइन है, सॉरी जो अर्थ की इमेजिनरी लाइन है ग्लोब की, तो वो इक्वेटर भी तो राउंड एंड राउंड जाएगा, तो क्या हो जाएगा, इमेजिनरी सर्कुलर लाइन है। कभी स्ट्रेट मत समझना, सर्कुलर है। क्यों? क्योंकि जो हमारा ग्लोब है ये भी तो ऐसे सर्कल जैसा है, अर्थ भी तो गोल गोल है, तो लाइन भी तो उसमें जो बनेगी डिवाइड करेगी वो भी तो गोल गोल होगी। आया समझ में? अच्छा लगा, चलिए बढ़िया।
Describe the shape of the earth. हमें अर्थ का शेप डिस्क्राइब करना है, देखते हैं। A sphere which bulges at the poles and flattens at the centre. एक ऐसा स्फीयर जो बल्ज है, मतलब पोल्स में, पोल्स के साइड से, पोल्स कहाँ हो गए, ये ऊपर ऊपर का एरिया हमने पोल्स देखा ना, जैसे पोल्स, तो क्या यहाँ से बल्ज ही है और बीच से सेंटर से फ्लैट है? नहीं, ऐसा तो कुछ शेप नहीं है, तो बहुत ही आड़ा टेढ़ा शेप हो रहा है। A sphere which flattens at the poles and bulges at the center. हाँ, ऐसा स्फीयर जो पोल्स की तरफ से ऐसा क्या है, फ्लैटन है और बीच से थोड़ा बल्कि बल्कि सा है, ये लग रहा है, देखते हैं। A sphere which bulges at the poles and at the center, जो पोल से भी बल्कि बल्कि है, सेंटर से भी बल्कि बल्कि, क्या ऐसा है क्या? नहीं, ऐसा तो कुछ भी नहीं, ये भी गलत है और परफेक्ट स्फीयर भी नहीं है। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा अ स्फीयर विच फ्लैटन, जो ऊपर से फ्लैटन है, बीच से हमारा अर्थ बल्कि बल्कि है, तो हमारा जो आंसर क्या हो जाएगा, बी। हमारा आंसर बी सही हो जाएगा। आया समझ में आया ना? इसलिए शेप याद होना चाहिए, बिल्कुल राउंड नहीं है, ऊपर से फ्लैट है, बीच से बल्कि बल्कि सा, मोटू मोटू सा है, ठीक है। चलिए sixty six and half, sixty six and half degree north latitude is known as. देखिए हमने ये ध्यान रखना, हमसे ये जैसी पूछे ना, ये देखो ये नॉर्थ है या साउथ है, ये देखोगे ना तो आधा आंसर आपको यही मिल जाएगा। हमने इक्वेटर को डिवाइड करा, ये हमारा नॉर्थ का एरिया है, ठीक है। अब हमें साउथ से कोई लेना देना नहीं है। हमसे बोला है sixty sixty six and half degree, यहाँ आता है हमारा नाइन्टी डिग्री का पोल, ये हमारा आता है जीरो डिग्री। अब बताओ नाइन्टी के पास सिक्सटी सिक्स आएगा या जीरो के पास सिक्सटी सिक्स आएगा? ऑब्वियसली नाइन्टी के पास रहेगा, तो हम इसको यहाँ बना लेते हैं sixty six and half degree north, इसे यहां बना लिया। अब इस लाइन को क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं ये बताना है। क्या हम इसे आर्कटिक सर्कल बोलते हैं या हम इसे अंटार्कटिक सर्कल बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन बोलते हैं या ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं, क्या बोलते हैं फटाफट से बताओ। देखिए tropic of Cancer, tropic of Capricorn तो आपका twenty, twenty three and half में आ जाता है, ट्वेंटी थ्री एंड हाफ, तो ये तो नहीं हो गए, ये मैंने आपके लिए इजी कर दिया, ये नहीं है। क्या आर्कटिक है या अंटार्कटिक है? इसका जो आंसर होगा वो फर्स्ट होगा, आर्कटिक सर्कल बोलते हैं, क्योंकि नीचे आता है ना यहाँ पे, ये तो अंटार्कटिक है, ये होता है हमारा आर्कटिक सर्कल। क्या बोलते हैं इसको? Arctic circle. तो 66 degree and half degree north ये हो जाता है आर्कटिक सर्कल। देखिए जब भी ये करें ना, जब भी ये पढ़े, ये ध्यान रखना क्वेश्चन में नॉर्थ पूछा है या साउथ पूछा है। जैसे ही नॉर्थ या साउथ आपको पता चल जाएगा, आपने देखा ना, तो आप नीचे ध्यान ही नहीं देंगे। अगर नॉर्थ आया तो आप ऊपर ऊपर देखेंगे, और ऊपर क्या देखना है कि 90 के पास 66 आएगा या 0 के पास 66 आएगा। ऑब्वियसली 90 के पास 66 आएगा। ऐसे ही कभी 23 एंड हाफ पूछे तो 23 एंड हाफ क्या 0 के पास से आएगा, इक्वेटर के पास से आएगा या पोल्स के पास से आएगा? ऑब्वियसली 0 के पास से आएगा। तो ये जो कुछ ट्रिक है इसकी तरीके से आप याद कर सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा इजीली। थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो भाई लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बता दीजिए। इसी के साथ आपके जो इंटरेस्टिंग एमसीक्यूज हैं भाई धमाकेदार तरीके से बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन करते हुए आपको समझा है। कोई भी कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा मेरे अकॉर्डिंग टू। अगर रह जाता है, थोड़ा बहुत भी लगता है तो मुझे कमेंट में प्लीज़ ज़रूर बताइए और लाइक ज़रूर कीजिए। साथ में अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं, एप्लीकेशन पे देख सकते हैं और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये कुछ हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जैसे कि CBSE बोर्ड है, दिल्ली बोर्ड है, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths crash course और स्पोकन इंग्लिश कोर्सेज आपको अच्छी क्वालिटी में और 100% फ्री अवेलेबल हैं। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.